सब्सक्राइब करिए टैली टेक्निकल चैनल को, साथ में दबाइए बेल आइकन टैली की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है वीरेंद्र और स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर से टैली टेक्निकल पर। मैंने बहुत दिन पहले एक वीडियो अपलोड किया था एक्सेल से टैली में किस तरह से आप अपनी सेल्स को इंपोर्ट कर सकते हैं विद इन्वेंट्री। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आप मुझे ईमेल आईडी में अपने सीरियल नंबर के साथ रिक्वेस्ट भेजिए, जो टीडीएल फाइल है और एक्सेल फाइल का फॉर्मेट मैं आपको मेल पे प्रोवाइड कर दूंगा। तो दोस्तों, आप लोगों की इतनी मेल आई कि मैं हर किसी का रिप्लाई नहीं कर पा रहा हूँ। तो मेरे पास जो रिक्वेस्ट आ रखी है, थाउजेंड प्लस रिक्वेस्ट आ रखी है जिन्होंने कि TCP file का रिक्वायर्ड किया है। तो दोस्तों, जैसे कि आप लोगों की नीड है और मैं रिप्लाई नहीं कर पा रहा हूँ, तो इसके लिए मेरे को वीडियो के जरिए आप लोगों तक पहुंचना पड़ेगा और वीडियो के जरिए मेरे को आप लोगों तक वो फाइल पहुंचानी पड़ेगी। बहुत सारे व्यूवर्स को मैंने ऑलरेडी रिप्लाई कर भी दिया है, फाइल भेज भी दी है। उनमें से भी कुछ व्यूवर्स का रिप्लाई आया कि वो फाइल अपलोड नहीं कर पा रहे हैं या फिर जब अपलोड हो गई है तो इंपोर्ट करने में एरर आ रहे हैं। तो ये वीडियो आप प्रॉपरली देखिए, एक भी चीज़ को मिस मत करिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपकी जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको दूर करने वाला हूँ और आपको उसका सोल्यूशन बताने वाला हूँ कि किस तरह से आपने टीडीएल फाइल को कॉन्फ़िगर करना है, उसका सेटअप आपने कॉन्फ़िगर करना है और साथ ही में कि क्यों आपका इंपोर्ट नहीं हो रहा है, कहाँ कहाँ पे प्रॉब्लम आपको आ रही है। और अगर आप नए हैं और आपको ये फाइल रिक्वायर्ड है, आप जो एक्सेल से टैली इंपोर्ट की फाइल आपको रिक्वायर्ड है, तो आप भी इसको ध्यान से देखिए, कोई भी इन्फॉर्मेशन आप मिस मत करिए ताकि आपको इंपोर्ट करने में कोई प्रॉब्लम ना आए। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस इस फाइल को डाउनलोड करने के लिए मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दो लिंक दिए हैं, एक जो है TCP file का है और एक जो है आपका एक्सेल फाइल का है। तो एक जो है TCP file का है जिसको आप डाउनलोड करके अपने टैली के साथ कॉन्फ़िगर करेंगे। दूसरा जो है वो एक्सेल टेम्पलेट है कि किस फॉर्मेट में आप अपने डाटा को एक्सेल में रखेंगे, जो कि आपका टैली में इंपोर्ट हो जाएगा उस TCP के थ्रू। ठीक है दोस्तों, तो इसमें मैं आपको ये भी बताऊंगा, तो इसमें मैं आपको जितने भी आपको प्रॉब्लम्स आ रही हैं उन सब का भी मैं आपको इसमें सॉल्यूशन देने वाला हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, पूरा देखिएगा, ठीक है। वैसे तो मैंने आपको पहले वाली वीडियो में बता रखा है, लेकिन दोबारा से मैं एक डिटेल में दोबारा से आपको एक एक चीज़ें दोबारा से कॉन्फ़िगर करना बता रहा हूँ, सारी चीज़ें बता रहा हूँ कि कौन कौन सी चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है, किसकी वजह से प्रॉब्लम आ सकती है, जो कि कुछ व्यूवर्स को आ भी रही थी। ठीक है, तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर, देखते हैं कि किस तरह से हम इसको करें।
दोस्तों इसके लिए आपको रिक्वायर्ड है TCP file और जो एक्सेल फाइल है, दोनों आपको रिक्वायर्ड होंगी। तो वो आप जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों मैंने लिंक दिए हैं, एक्सेल टेम्पलेट के लिए भी और TCP file के लिए भी। तो इन दोनों को आप डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद सबसे पहले आपने क्या करना है, जो आपका TCP file है इसको टैली में कॉन्फ़िगर करना है। ठीक है, तो जिस फोल्डर में भी आपका जो है TCP file है, आपने क्या करना है, या तो आप प्रॉपर्टी से आप उसके जो या तो आप प्रॉपर्टी से उसका जो पाथ है वो आप कॉपी कर सकते हैं, डायरेक्टरी कॉपी कर सकते हैं। उससे भी मैं शॉर्ट तरीका आपको बताता हूँ। आपने यहाँ पे क्लिक करना है, लास्ट में जो है आपने स्लैश यहाँ पे टाइप करना है। स्लैश करते ही जो भी फाइल वहाँ पे है वो आपको यहाँ पे शो करना स्टार्ट कर लेगी। तो आपने क्या करना है, जैसे कि ये आप देख रहे हैं sales import dot T C P, तो ये पूरा जो है आपने कॉपी कर देना है यहाँ से। तो इसको मैं कॉपी कर देता हूँ।
ये मैंने कॉपी कर दिया। अब चलते हैं टैली में और टैली में हमें इस फाइल को लोड करना है, ठीक है। तो फाइल को लोड कैसे करेंगे, तो तो फाइल को लोड कैसे करेंगे, तो हमने जाना है गेटवे ऑफ टैली में। तो गेटवे ऑफ टैली में एफ बारह हम क्लिक करेंगे या आप एफ बारह जो फंक्शन की है उसको प्रेस कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपने जाना है एडवांस, यहाँ पे आपने जाना है प्रोडक्ट एंड फीचर में, और यहाँ पे आप देखें आप टी डी एल वाले सेक्शन में आ चुके हैं। तो यहाँ पे राइट हैंड साइड पे मैनेज लोकल टी डी एल, इस पे आप क्लिक करेंगे या नॉर्मली आप एफ फोर भी प्रेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन आ रहा है load T D L file on startup, इसको यस कर दीजिए, और list of T D L file to preload on startup. तो यहाँ पे देखिए जो हमने अभी कॉपी किया था यहाँ पे हमें पेस्ट करना है। तो वहाँ से हमें कॉपी करने के बाद यहाँ पे पेस्ट करने के लिए हमें प्रेस करना पड़ेगा ऑल्ट कंट्रोल we. तो ये हमने यहाँ पे पेस्ट कर दिया और इसको सेव कर दिया। तो ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे आप देख रहे होंगे sales import dot T C P पूरा नाम है, जो उसका एक्सटेंशन है डॉट टी सी पी, वो भी मैंने यहाँ पे कॉपी किया है। तो ये मैंने सेव कर दिया। सेव करने के बाद आप यहाँ पे देखें ये आपका लोड हो गया। और साथ ही साथ आप देखेंगे नीचे जहाँ पे आपका टैली का रिलीज आता है तो यहाँ पे भी आपको दिखा रहा है T D Ls one of one loaded, ठीक है। तो जो आपका टी डी एल है ये आपका लोड हो चुका है। अब आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं इंपोर्ट के लिए, ठीक है। तो दोस्तों ये जो है मैं आपको बिल्कुल स्लोली बता रहा हूँ ताकि आपको एक एक चीज़ आपको समझ में आ जाए और आप गलती ना करें और आपको प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। तो गेटवे ऑफ टैली में आपने क्या करना है, आपने जाना है अब इंपोर्ट ऑफ डाटा में, और यहाँ पे एक ऑप्शन आपके पास आ गया sales import का। और sales import में आप यहाँ पे देखेंगे सेटअप का ऑप्शन है, तो वो एक बार ही आपको आ, इसको सेटअप करना पड़ेगा। ये वन टाइम सेटअप है, बार बार ही आपको इसको सेट नहीं करना है। तो जैसे आप इस पर एंटर करेंगे, एंटर करने के बाद यहाँ पे आप क्या करेंगे, यहाँ पे जो आपका जहाँ पे भी आपने फाइल रखा है, जिस फोल्डर में भी आपकी फाइल है, उसका यहाँ पे जो डायरेक्टरी है, पाथ है, वो आपने यहाँ पे लोकेशन सेट कर देना है। तो यहाँ पे कैसे सेट करना है, तो यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे आपने जो आपका एक्सेल का फाइल है, एक्सेल का फाइल नहीं लेना है, सिर्फ फोल्डर तक का आपने डायरेक्टरी लेना है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जैसे मेरा डेस्कटॉप पे sales import का फोल्डर बना हुआ है, तो यहाँ तक की डायरेक्टरी मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और इसको मैं टैली में जहाँ पे मेरा लोकेशन है मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ और इसको सेव कर देता हूँ, ठीक है। ये मेरा सेव हो गया। अब जो काम है हमारा, अब हमने इंपोर्ट करना है, ठीक है। तो इंपोर्ट करने के लिए मेरे को जाना है इंपोर्ट में। तो यहाँ पे देखिए जो मैंने डायरेक्टरी सेट की थी वो मेरे को यहाँ पे फाइल शो करना स्टार्ट कर दिया। यहाँ पे ये देखिए फाइल आ रही है जो मैंने अभी डायरेक्टरी सेट किया था। तो इसको आपने ऐसा ले लिया, आ, तो इसको आपने सेलेक्ट कर दिया। सेलेक्ट करने के बाद जो है यहाँ पे जो वाउचर टाइप है वो आपने यहाँ पे आ, लिस्ट हो जाएगा। जो भी सेल्स के वाउचर टाइप अगर आपके अलग अलग हैं वो भी आपके यहाँ पे लिस्ट हो जाएंगे। लेकिन ये प्रोसेस करने से पहले, इंपोर्ट करने से पहले कुछ चेकिंग लिस्ट है जो कि आप चेक कर लीजिएगा। पहले आपने वो ये सारी चीज़ें चेक करनी है जो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो आपने क्या करना है,
आपका जो वाउचर टाइप है, वाउचर टाइप का जो नंबर है, जो नंबरिंग मेथड होता है, उसको आपने मैनुअली करना है। तो उसको आपने कैसे करना है, तो आपने जाना है अकाउंट इन्फो में और उसके बाद जाना है अपने वाउचर टाइप में और यहाँ पे अल्टर में जाएंगे। जो भी आपका वाउचर टाइप है, जैसे कि मेरा सेल है तो ये मैंने ले लिया। तो यहाँ पे आप देखेंगे मेथड ऑफ वाउचर नंबरिंग जो है आपने मैनुअल रखना है और प्रिवेंट डुप्लीकेट को आपने यस रखना है, ताकि जब आप गलती से अगर दूसरी फाइल सेम फाइल को दोबारा अगर आप इंपोर्ट कर देंगे तो वो आपका इंपोर्ट नहीं होगा, डुप्लीकेट का एरर आपके पास आ जाएगा। तो ये जो प्रिवेंट डुप्लीकेट है ये आप यस रखेंगे, ठीक है। तो वाउचर टाइप में आपने सिर्फ इतनी ही सेटिंग करना है, फिर इसको सेव कर देना है। तो अब चलते हैं फाइल में जो आपका टेम्पलेट है, तो टेम्पलेट में क्या क्या चीज़ें हैं जो आपने ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसको ध्यान से समझ लीजिए तो आपको एरर नहीं आएगा। एक एक चीज़ मैं आपको डिफाइन करके बता देता हूँ, डिटेल में बता देता हूँ। तो ये फाइल है जो टेम्पलेट है, तो यहाँ पे आपने कॉपी पेस्ट कर देना है अपना सेल्स का डाटा जो भी आपने इंपोर्ट करना है। तो इसका मैं बता देता हूँ कि कौन सा कॉलम है जो किस किस काम आता है और आपको एरर आ सकता है इस वजह से अगर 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 आप इस तरह की कोई गलती कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे सबसे पहले तो आपने जो है किसी भी कॉलम को यहाँ पे रीनेम नहीं करना है, ठीक है। ये जैसा है इसको वैसा रहने दीजिए, ठीक है। उसके बाद जो है आप यहाँ पे देखेंगे एंट्रीज जो हैं आपकी इस तरह से आएंगी। यहाँ पे ये आपकी रॉज होगी, ठीक है। यहाँ पे इस तरह से आप डाटा पंच करेंगे। तो फर्स्ट कॉलम आपको दिख रहा है डेट का, ठीक है। तो डेट का फॉर्मेट आप सेम रखिए, डेट का फॉर्मेट आप चेंज मत करिए, तो सेम फॉर्मेट रखिए। जैसे कि एक अप्रैल उन्नीस है तो ये आपका एक अप्रैल उन्नीस हो गया, ठीक है। और उसके बाद आ जाता है आपका ऑर्डर नंबर। अगर आपके बिल में ऑर्डर नंबर भी है, ऑर्डर नंबर आप मेंटेन करते हैं, आप चाहते हैं सेल्स इंपोर्ट के टाइम पे आपका ऑर्डर नंबर भी आपका सेल्स इंपोर्ट में आप चाहते हैं कि आपका जो ऑर्डर नंबर है वो भी आपके बिल में इंपोर्ट हो जाए, तो ये आपका सेल्स सेल्स नंबर है, सेल्स ऑर्डर नंबर है, तो ये आपका ऑर्डर नंबर भी वहाँ पे पंच हो जाएगा। उसके बाद आते हैं पार्टी कॉलम में। तो ये पार्टी का जो जो भी आपकी पार्टी यहाँ पे आप पेस्ट करेंगे, जो भी आपका डाटा यहाँ पे रहेगा, ये लेजर आपका ऑलरेडी टैली में बना होना चाहिए, ठीक है। ये देखेंगे, ये आप देख रहे होंगे, ये मैंने रेड कर रखे हैं, जो आप कॉलम कॉलम मैंने रेड कर रखे हैं, ये हो गया, ये हो गया। आप ये देखेंगे तो ये जो लेजर हैं, ये लेजर आपके टैली में ऑलरेडी बने होने बने हुए होने चाहिए, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे आप पार्टी का नेम है, तो ये यहाँ पे जो भी लेजर आप पेस्ट करेंगे, जो भी डाटा आप यहाँ पे रखेंगे, तो वो लेजर आपका वहाँ पे बना होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद कंपोनेंट है, कंपोनेंट या स्टॉक आइटम हम कह सकते हैं इसको। तो जो आपका स्टॉक आइटम है वो भी आपका टैली में क्रिएट हो, होना चाहिए, पहले ही अवेलेबल होना चाहिए, नहीं तो आपको डज not exist का एरर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम आगे चलते हैं तो यहाँ पे फ्रेट और कार्टेज, अगर आपका फ्रेट और कार्टेज लगता है, आपका लेजर है, आप अपने बिल में लगाते हैं, तो आपने फ्रेट और कार्टेज का लेजर भी बना के रखना है, चाहे आपका बनता लगता है या नहीं लगता है, लेकिन आप अपने लेजर को बना के रखेंगे वहाँ पे, नहीं तो इसकी वजह से आपका एरर आ जाएगा, ठीक है। तो किस नाम से बनेगा, तो ये आप देख रहे हैं, जो भी ये नाम है सेम यहाँ से कॉपी करिए, ठीक है, और इसको आप इसी इसी जो भी नाम मैंने यहाँ पे, जो भी नाम आपको यहाँ पे दिख रहा है फ्रेट एंड कार्टेज, इसको एज it is आप टैली में क्रिएट कर दीजिए, ठीक है। जो भी आपने रखना है इनडायरेक्ट एक्सपेंस के अंदर इसको बना दीजिए। उसके बाद आपने आई जी एस टी है, आई जी एस टी का भी सेम जो नाम यहाँ पे है वही आपने क्रिएट कर देना है। ड्यूटी एंड टैक्सेस का ledger, C G S T, I G S T, और जो आपका सेल्स का लेजर है, सेल्स का लेजर जो भी आप यहाँ पे पंच करेंगे, जैसे आपका लोकल सेल हो गया, सेंट्रल सेल हो गया, या जो भी आप अदर कोई सेल बनाते हैं, सेल्स एट the rate बारह परसेंट हो गया, तो वो आप यहाँ पे जो भी आप यहाँ पे पेस्ट करेंगे, जो भी डाटा आपका यहाँ पे रहेगा वो भी आपका सेल्स लेजर बना होना चाहिए टैली में पहले ही, ठीक है। उसके बाद जो आपका लोकेशन है, ये भी आपका जो गोडाउन है, अगर आप गोडाउन यूज़ करते हैं, अदरवाइज यहाँ पे मेन लोकेशन डाल दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अगर आप गोडाउन मेंटेन नहीं करते हैं तो ठीक है। अगर आप गोडाउन मेंटेन करते हैं तो यहाँ पे गोडाउन का नाम प्रॉपरली डालिए, ठीक है। तो ये तो हो गया कि इसकी वजह से आपको एरर आ सकता है। अब एंट्री आप जो आप एंट्री किस तरह से पेस्ट करेंगे, अब ऐसा भी हो सकता है कि एक जो आपका इनवॉइस नंबर है, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं ये इनवॉइस नंबर है, ये आपका एक ही, इसमें एक ही आइटम आपका सेल हुआ है। और ऐसा भी हो सकता है कि जहाँ पे आपके मल्टीपल स्टॉक आइटम है वो आपने एक ही बिल में सेल की हैं, ठीक है। तो दोनों तरह का प्रोविज़न यहाँ पे है, दोनों तरह दोनों तरह के इनवॉइसेज आपके इंपोर्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए जो फर्स्ट आपको रो दिख रही है, ये वाली जो रो दिख रही है आपको, यहाँ पे आप देखेंगे जो आपका ये इनवॉइस नंबर है, इनवॉइस नंबर ये, तो यहाँ पे आप देखिए जो आपका इनवॉइस नंबर है, ठीक है, इनवॉइस नंबर से आप ये आपका यहाँ पे पिक होगा कि कौन से आइटम और किस इनवॉइस की है, ठीक है। तो ये फर्स्ट वाला अगर आप रो देख रहे हैं तो यहाँ पे देखिए इनवॉइस नंबर है, ठीक है, three zero eight four seven six, ठीक है, इसमें नीचे रो में नहीं है और इस बिल में एक ही आइटम है, ठीक है, Samsung one ninety litre refrigerator है और ये एक ही मेरे को इस बिल में इंपोर्ट करना है। इस बिल में मीन्स कि एक ही आइटम मैंने सेल किया है, ठीक है। तो वो चीज़ आपकी यहाँ पे एक ही बिल में आ जाएगी। अगर आपकी दो आइटम है या दो से ज़्यादा आइटम है तो उसमें आप क्या करेंगे, ठीक है। तो उसमें देखिए जैसे ये है, ये आपका है three zero eight four seven eight, ये आपका तीन बारी यहाँ पे आ रहा है। इसका मतलब है कि ये तीन स्टॉक आइटम है जो आपने एक ही बिल में सेल किए हैं। तो ये कैसे पिक करेगा कि एक ही बिल की आइटम है, तो जो आपका पार्टी का नेम है, ठीक है, और जो आपका इनवॉइस का नंबर है और इनवॉइस का डेट है, इससे ये पिक करेगा कि ये एक ही इनवॉइस का स्टॉक आइटम है, इसको एक ही इनवॉइस में इंपोर्ट करना है, ठीक है। तो आप इसको जो है ये स्क्रॉल करके मीन्स कि जैसे कि मतलब एक के बाद एक आपका आ रहा है तो यहाँ से ये पिक कर लेगा, ठीक है। तो ये क्लियर है कि ये इसमें एक स्टॉक आइटम भी इंपोर्ट हो जाएगी जिस बिल में एक स्टॉक आइटम है, और अगर मल्टीपल भी हैं तब भी इंपोर्ट हो जाएंगी, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है। उसके बाद ये कैलकुलेशन है, ये कैलकुलेशन तो आपको पता ही है, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे डाल सकते हैं। क्वांटिटी, ये रेट हो गया, उसके बाद क्वांटिटी इंटू रेट जो आपका अमाउंट हो जाएगा, उसके बाद ये प्लस हो जाएगा जो भी आपका सी जी एस टी है, ए जी एस टी है। और यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे आपका आई जी एस टी है तो इसको आप जीरो कर लीजिए, C G S T, I G S T. अगर आपको प्रॉब्लम आ रहा है, इंपोर्ट नहीं हो रहा है तो आप इसको जीरो कर सकते हैं, ठीक है, जहाँ पे वैल्यू नहीं है। और अगर इसको ऐसे भी छोड़ देंगे तब भी ये इंपोर्ट हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है और कोई भी कंपेटिबिलिटी का प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी कुछ नहीं है। अब मैं यही जो सीट है ये मैं आपको इंपोर्ट करके दिखा देता हूँ टैली में कि कैसे ये इंपोर्ट हो गई। ठीक है, सारे लेजर मेरे बने हुए हैं, स्टॉक आइटम बने हुए हैं, गोडाउन बने हुए हैं। ठीक है, अब मैं इसको इंपोर्ट करता हूँ। तो इसको मैंने कर दिया क्लोज। अब मैं चलता हूँ टैली में, पूरी कॉन्फ़िगरेशन मैंने कर दी है। अब यहाँ पे मैं जाता हूँ import of data, sales import, और इंपोर्ट में मैं गया, sales import की मैंने सीट को चूज़ कर लिया और यहाँ पे सेल्स जो वाउचर टाइप है उसको मैंने यहाँ पे इस इस वाउचर टाइप में मैंने इसको इंपोर्ट करना है और इसको मैंने यस कर दिया। यस करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे ये थोड़ा सा प्रोसेस का टाइम लेगा, काउंट करेगा कि आपकी एंट्रीज कितनी है। तो ये पूछ रहा है do you want to check ledger, कि अगर इसको यस करेंगे तो आपको दिखाएगा कि ये ये लेजर आपके बने हुए नहीं हैं, तो वो आपने ऑलरेडी बना के रखे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं चेक नहीं करता, यहाँ पे मैं इसको नो कर देता हूँ। अब जब जैसे आप नो करेंगे तो पूछेगा do you want to import, तो मैं इसको कर देता हूँ यस। यस करते ही मेरे को बता रहे तीन एंट्रियाँ यहाँ पे हैं, जो एक्सेल सीट है आपकी उसमें तीन एंट्रियाँ हैं, तो मैं इसको एंटर कर देता हूँ। एंटर करते ही आप देखेंगे तीनों एंट्रियाँ मेरी इंपोर्ट हो चुकी हैं और यहाँ पे आप देखेंगे तीनों वाउचर नंबर मेरे यहाँ पे आ रहे हैं कि कौन कौन से मेरे इंपोर्ट हो गए। अब मैं आपको एंट्रीज दिखा देता हूँ। देखिए फर्स्ट एंट्री है जिसमें एक स्टॉक आइटम है, जो आपका ऑर्डर नंबर है वो आपका यहाँ पे आ गया। यहाँ पे आने के बाद अब आप देखेंगे यहाँ पे आ, जो इनवॉइस नंबर है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ गया। सारी आपकी जो आइटम है यहाँ पे आइटम भी आपकी यहाँ पे आ गई हैं। ठीक है, ये देखिए रेट और ये फ्रेट फ्रेट चार्जेस मैंने इसमें लगाया था तो यहाँ पे आ गया। उसके बाद C G S T, A G S T. और आ, इसमें सबसे बड़ी बात मैं आपको बताता हूँ कि ये एंट्री जो है आपकी जी एस टी, अगर आपने कॉन्फ़िगरेशन लेजर की प्रॉपरली की है तो जी एस टी रिटर्न में कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली आपको, उसमें भी एक्यूरेट आपका आएगा। ठीक है, तो ये तो हो गया एक इनवाइस। अब मैं दो इन, दो दो तीन जो स्टॉक आइटम है उनका देखिए यहाँ पे, तो इस बिल में दो तीन आइटम थी, तो ये देखिए दो तीन आइटम है और ये ईजिली इम्पोर्ट हो गया है। इसमें आपका फ्रेट कार्टेज नहीं है तो यहाँ पे नहीं आया है, तो ये आपका इनवाइस जो है इंपोर्ट हो गया है और ये तीनों के तीनों इनवाइस यहाँ पे इंपोर्ट हो चुके हैं। ठीक है, बस आपने इतना ही करना है और आप इजीली आप इसको यूज़ कर सकते हैं। कोई भी प्लग एंड प्ले वाला सवाल है यहाँ पे, बस आपने लगाया, कॉन्फ़िगर किया और उसके बाद आपने धड़ाधड़ से अपने उसके बाद आपने फटाफट अपने जितने भी इनवाइजेज हैं वो आप इसमें इंपोर्ट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यही तो था। आ, ये सारी सेटिंग आप इसमें चेक कर लीजिएगा, कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं आ, आएगा। ठीक है, फिर भी ये सब करने के बाद भी अगर देखिए आपको प्रॉब्लम आ रहा है, एक बार वीडियो को दोबारा देखिए, तीन बारी देखिए, कहीं पे आप गलती तो नहीं कर रहे हैं। ठीक है, आपका जो डेट का फॉर्मेट है वो गलत तो नहीं है, आप इनवाइस नंबर में आपका कहीं मिसमैच तो नहीं है, ठीक है, आप डबल तो नहीं डाल रहे हैं, वो सारा आप चेक कर लीजिएगा। यहाँ पे आपका स्टॉक आइटम बना है कि नहीं बना है, आपका पार्टी का लेजर बना है कि नहीं बना है, वो सारा आप यहाँ पे चेक कर लीजिए। फिर भी अगर आपको दिक्कत आता है तो आप स्क्रीनशॉट के साथ, ठीक है, आप मुझे मेल करिए। मेल आईडी आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, वहाँ पे आप वहाँ से आप ईमेल आईडी ले लीजिए और मेरे को मेल कर दीजिए, मैं डेफिनेटली आपकी हेल्प करूँगा। ठीक है दोस्तों, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आपके काम का है, तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, आपने सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक हमारे चैनल को, तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अब जो वीडियोज आने वाली हैं वो सारी टैली प्राइम से रिलेटेड हैं। और प्राइम में जितनी भी प्राइम में जितने भी फीचर्स आने वाले हैं, कैसे इंप्लीमेंट होगा, कैसे आप यूज़ करेंगे, हर एक फीचर यहाँ पे मैं आपको डिस्क्राइब करके बताऊँगा। ठीक है, तो तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। I hope कि ये वीडियो आपके काम की रही होगी। ये TCP file आपके बहुत काम आएगी, आपकी बहुत हेल्प करेगी अगर आप डाटा एंट्री करते हैं या आपकी बल्क में सेल होती है। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, साथ में हमारी वीडियोज भी देखते रहिए। जय हिंद, जय भारत।